Yeah. Mm. Oh ho ho ho.
So hello friend, आपके लिए लेकर आ गया हूं सर्दी के मतलब का एक और बढ़िया धमाकेदार हीटर। हीटर तो हमने कई सारे अनबॉक्स कर दिए हैं, तो आज बारी है sun heater की। ये सूरज की तरह चमक रहा है और यहाँ पर आप इसकी जो ब्रांड है यहाँ पर देख सकते हैं, रमाता नाम का है भाई। आप सोचते हो भाई पहली बार नाम सुनाइए, तो मैंने भी पहली बार सुना है। मैंने अमेज़न से या फिर ऑनलाइन परचेज नहीं किया है, इसको मैंने ऑफलाइन परचेज किया है। यहाँ पर आपको टू हीट लेबल मिल जाएंगे जो कि 500 वाट और 900 वाट, दो लेबल है इसमें, एक 500 वाट पे काम करेगा, एक 900 वाट। और instant heating, high temperature resistance house, तो बाकी यही सारी चीजें हैं। कुछ ये साइज लिखा हुआ है 418 mm, 16.5, शॉक प्रूफ है। ओहो, ये देखिए फ्रेंड, अब निकल रहा है यहाँ पर sun heater. बाकी डब्बे में और कुछ भी नहीं है। साइज तो काफी ज्यादा बड़ा है। बाकी आप यहाँ से आगे से पीछे से हर तरफ से देख सकते हैं भाई। मैं एक बार इसकी बैक साइड आपको दिखा दूं। एक तरीके से जो टेबल फैन होता नहीं है, बस वही है ये, समझ लो ये टेबल फैन आपके टेबल पे रखा है। पहले एक चीज बता दूं आपको कि ये दिखता तो फैन की तरह है, बट ये फैन नहीं है, ये फैन नहीं है, ये हीटर है। और हीटर भी किस तरीके का, इसमें ना कोई पंखा लगा हुआ है जो हवा फेंकेगा या फिर गर्म हवा फेंकेगा, ऐसा कुछ नहीं है। बस इसमें जो है एक स्टील की प्लेट लगी हुई है। तो भाई इसमें एलिमेंट भी कुछ अलग तरीके का है, कांच के अंदर है ये एलिमेंट। ऐसा मान लो कि आपका जो हंड्रेड what का जो बल्ब होता है ना, एक कांच में लगे हुए हुए आते थे ना, उसका एलिमेंट अंदर होता, तो ये उसी तरीके का है, एक कांच में इसका एलिमेंट है और वो भी यहाँ पर इसके मिड में लगा हुआ है। बस यही जो है गर्म होता है। यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर ये लगा हुआ है टाइमर और ये टाइम के साथ साथ चलता रहता है। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे, अगर आपको 40 मिनट चलाना है तो आप 40 पे सेट कर सकते हैं, अगर 20 मिनट चलाना 20 पे, तो ये टोटली जो है 120 मिनट तक है। मतलब मान लो आप 2 घंटे तक ये वर्क करेगा। और यहाँ पर इसका दूसरा जो स्विच दिया हुआ है हाई पे है एंड ये लो पे है। यहाँ से करेंगे आप, ये इसका जो 500 वाट वाला एलिमेंट है ना, वो ऑन हो जाएगा। एलिमेंट तो एक ही है, मतलब ये लो हो जाएगा, यहां से हाई हो जाएगा। फ्रेंड अगर आप इसको लो पे चलाएंगे तो ये 500 वाट बिजली खाएगा और अगर आप इसको हाई पे चलाते हैं तो ये 900 वाट बिजली खाने वाला है। यहाँ पर हाई स्विंग मिल जाएगी एंड यहाँ पर लो स्विंग। अगर आप इसको हाई स्विंग पे सिलेक्ट करते हैं तो ये लगभग 900 वाट बिजली खाएगा एंड इसकी स्विंग चलती रहेगी। आप लो पे करेंगे तो ये लो पे चालू हो जाएगा, बट स्विंग उसी स्पीड में रहेगी, बस इसकी हीट जो है कम हो जाएगी। एक केबल की बात करें तो लगभग 1.5 मीटर इसकी केबल मिल जाएगी, मतलब 1 मीटर से ऊपर ही है। यहाँ से देखिए मैंने सप्लाई ले ली है एंड यहाँ पर अभी आप देखेंगे इसमें जैसे कि लिखा हुआ है ना इंस्टेंट हीटिंग, तो इंस्टेंट ये जो है गर्म हो जाता है, आपको टाइम की जरूरत नहीं पड़ती है, मतलब तुरंत गर्म होता है। तो चलिए मैं आपके सामने ऑन करता हूं इसको, फिर देखेंगे भाई कितनी जल्दी ये गर्म होता है। और यहाँ पर देखिए मैंने इसको हाई पे सेट कर दिया, अब सिर्फ ऑन करने की देरी है।
तो ठीक है, मैंने इसको यहाँ पर देखिए ऑन कर दिया, यहाँ देखिए ऑन हो गया। एंड यहाँ पर गाइस देख सकते हैं आप इसका element जो है ग्लो करने लग गया है। ये देखिए मैं element एक बार दिखा दूं किस तरीके से ग्लो कर रहा है। तो ग्लो कर रहा है, अच्छा खासा ग्लो कर रहा है। यहाँ पर गाइस मुझे बहुत तेज इसकी आंच महसूस हो रही है, मतलब इसकी गर्माहट काफी ज्यादा तेज मुझे अभी लग रही है। अभी फिलहाल पूरा मिनट भी नहीं हुआ है इसको चालू करे हुए, और इसकी जो हीट है भाई वो काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रही है इस टाइम। सो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना रोटेट हो रहा है ये, मतलब रोटेशन तो कम है भाई, मतलब सामने का एरिया कवर करेगा ये, ज़्यादा एरिया मतलब चारों तरफ नहीं घूमेगा, थोड़ा सा ही स्विंग करता है। ठीक है फ्रेंड। सो गाइज जैसे कि मैं यहाँ पर बैठा हूँ, लगभग पाँच फुट की दूरी होगी, तो पाँच फुट की दूरी पर मुझे अच्छी खासी आंच लग रही है। ये मैं करता हूँ इसको लो पर, और यहाँ पर देखिए इसकी लाइट जो है एकदम कम हो जाएगी। तो लो पर भी ये अच्छा खासा काम करता है, लगभग तीन चार फुट तक तो भाई इसकी हीट है वो मुझे महसूस होती है। आसपास के लोग बैठे होंगे ना तो सामने बस टेबल पे इस तरीके से रख देना है, तो सारे लोगों को इसकी हीट पहुंचेगी, पहुंचेगी स्विंग के द्वारा। जब इसकी स्विंग चलेगी तो ये चारों तरफ रोटेट करेगा। सो फ्रेंड अब बात करते हैं इसके फाइनल रिव्यू के बारे में। तो भाई ये sun heater मुझे तो काफी ज्यादा पसंद आया है और इसकी जो हीट है भाई एकदम ऑसम। एंड बात करें इसके प्राइस की तो ये मेरे को पड़ गया है लगभग सत्रह सौ रुपए का। सत्रह सौ का मुझे जरूर पड़ा है, बट आपको ये सत्रह सौ का नहीं पड़ने दूंगा अगर आप इसको परचेस करेंगे। वो किस तरीके से, मैं आपको पूरी बात समझाता हूँ। ऑफलाइन कुछ इस तरीके के प्रोडक्ट मिल जाते हैं, बट ऑनलाइन वही प्रोडक्ट मिलते हैं जो ज्यादा फेमस होते हैं। तो मैंने जब इसको ऑनलाइन सर्च किया भाई तो ये मेरे मुझे दिखाई नहीं, मतलब सर्चिंग में ही नहीं आया, ना गूगल पे आया, कहीं पर भी इस तरीके की ब्रांडिंग का कोई भी sun heater मुझे नहीं मिला। तो ऐसे में मैंने ऑनलाइन कुछ अदर कंपनी के sun heater देखे, तो उसमें मुझे मतलब इसी से रिलेटेड कुछ इतना ही बड़ा मुझे एक sun heater मिला। तो उसको मैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। वो इससे सस्ता है, वो इससे सस्ता है और उसमें आपका ज़्यादा पैसा भी नहीं खर्च होगा और वो 500 और 1000 वॉट में आपको मिल जाएगा। तो गाइज आप चाहें तो उस तरीके के sun heater को परचेज कर सकते हैं। तो गाइज कैसी लगी वीडियो, कैसा लगा ये प्रोडक्ट, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत, धन्यवाद, thank you, bye bye. बंद कर दे भाई।